आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसी recipe जो बड़े और बच्चों दोनों के लिए बहुत ही हेल्दी है। ये आपकी इम्यूनिटी और बोन्स को स्ट्रॉन्ग बनाएगा और आपको सभी बीमारियों से दूर रखेगा। सबसे पहले एक पैन में हम डालेंगे oats और हमें oats को रोस्ट करना है दो से तीन मिनट ताकि इनका कच्चापन निकल जाए और एक हल्का गोल्डन ब्राउन इसमें कलर आए। oats इस मिल्क में बहुत ही अच्छा टेक्सचर ऐड करेगा और ये बहुत हेल्दी भी हैं। तो यहाँ आप देखें, दो मिनट तक मैंने इसे भून लिया है और इसका कलर भी थोड़ा डार्क हुआ है। तो इसको अब हम निकाल देंगे एक बोल के अंदर। अब उसी पैन में हम डालेंगे बादाम, काजू, अखरोट और पिस्ता। हम इन सारे नट्स को ड्राई रोस्ट करेंगे दो से तीन मिनट। ये बहुत इम्पोर्टेंट है। हम नट्स को तीन रीजंस की वजह से ड्राई रोस्ट करते हैं। पहला, इनकी शेल्फ लाइफ बढ़ती है। सेकेंडली, नट्स में अपने नेचुरल ऑयल्स होते हैं जो रिलीज होते हैं, उससे इसका फ्लेवर बहुत बढ़ जाएगा। और तीसरा, इसे ग्राइंड करने में आसानी होगी। आप अपनी पसंद के कोई भी नट्स इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ आप देखें, इसमें हल्का गोल्डन कलर आ गया है, ऐसा ही हमें चाहिए। इसको भी अब हम निकाल देंगे एक बोल के अंदर। आप इस recipe को कौन सी सिटी या कंट्री से देख रहे हैं मुझे लिखकर ज़रूर बताएं। अब यहाँ मैंने डाले हैं melon seeds और pumpkin seeds. ये अगेन बहुत ही हेल्दी होते हैं। मैं नट्स और सीड्स को अलग-अलग रोस्ट करती हूँ क्योंकि अगर आप इसे बादाम और काजू के साथ रोस्ट कर देंगे तो ये बहुत जल्दी जल सकते हैं। तो हमेशा नट्स को रोस्ट करते वक्त ध्यान रखें उनका जो साइज़ है वो सेम होना चाहिए। तो यहाँ आप देखें, दो मिनट में ये रोस्ट हो गए हैं। इनका कलर थोड़ा गोल्डन ब्राउन हुआ है और ये थोड़े फूल के मोटे हो गए हैं। तो ये साइन है कि ये हमारे हो गए। अब उसी में हम डालेंगे sesame seeds, flax seeds और poppy seeds. इसको भी हमें रोस्ट करना है एक मिनट तक। पैन आपका ऑलरेडी गर्म है तो इसको रोस्ट करने में ज़्यादा टाइम नहीं जाएगा। मैंने अगेन इसे pumpkin seeds के साथ नहीं रोस्ट किया क्योंकि इनका साइज़ छोटा है, अगर मैं उसके साथ करूंगी तो ये आपके जल सकते हैं। तो यहाँ आप देखें, इसका भी हल्का गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है। इसको भी हम निकाल देंगे उसी बोल के अंदर। यहाँ अब आप इन सबको अच्छे से मिक्स करें और हम इसे कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही हम इसे ग्राइंड करेंगे। आप कभी भी नट्स एंड सीड्स को गरम-गरम में नहीं करें वरना इसका ऑयल रिलीज हो जाएगा और इसकी एक पेस्ट बन जाएगी। तो यहाँ मैंने इनको अच्छे से ठंडा कर लिया है।
अब हम इसे डालेंगे मिक्सर ग्राइंडर के अंदर और मैं इसे ग्राइंड करूंगी पल्स मोड पे। आप इसको अगर लगातार कर देंगे तो इसका नट बटर बन सकता है जो हमें नहीं चाहिए। यहाँ आप देखें धीरे धीरे करके मैं इसे पल्स मोड पे ग्राइंड कर रही हूँ। अगर मैं आपको इस पॉइंट पे टेक्सचर दिखाऊं, इसमें थोड़ा दरदरापन है तो मैं इसको छानूंगी, बट अगर आप चाहें तो आप ऐसा भी यूज़ कर सकते हैं। जनरली जब आप बच्चों को ये मिल्क देते हैं, उनको नहीं पसंद, उनके मुंह में कुछ आए तो आप इसको इस तरह से छान के लें, बट ये स्टेप कम्प्लीटली ऑप्शनल है। तो यहाँ आप देखें इसमें ये मोटा टेक्सचर आया है, आप इसको निकाल दें। आप चाहें तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में फिर से एक बार पीस सकते हैं। तो यहाँ ये हमारा बिल्कुल स्मूथ हमारा हेल्दी प्रोटीन प्रीमिक्स बनके तैयार हुआ है। अब मैं इसमें डालूंगी इलायची पाउडर, black pepper powder और उसी के साथ ginger powder यानी कि सौंठ पाउडर। ये प्रीमिक्स हम विंटर्स के लिए बना रहे हैं, तो ये जो स्पाइसेस हैं ये अगेन आपको कफ से दूर रखेगा, आपके गले के लिए बहुत अच्छा है, तो हम इसमें डाल रहे हैं। अगर आप ये मिल्क गर्मियों में पी रहे हैं तो आप ये स्पाइसेस को स्किप कर सकते हैं। इसको आप स्टोर कर सकते हैं रेफ्रिजरेटर के अंदर एयर टाइट कंटेनर में पूरे दो महीनों तक। अब मैं आपको बताऊंगी इसको बनाने का एक बहुत ही बढ़िया तरीका। तो चलिए बनाते हैं हमारा हेल्दी ड्रिंक। तो यहाँ एक पैन में हम डालेंगे दूध और दूध को हम अच्छे से गर्म करेंगे। आप एक से दो इसमें बॉइल्स अच्छे आने दें। उससे पहले हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच हमारे प्रीमिक्स के। ये अगेन कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आपको कितना कम या ज़्यादा चाहिए। तो जैसे जैसे ये मिल्क बॉईल होता जाएगा आप देखेंगे जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी थिक हो जाएगी। ये स्पेशली इसलिए क्योंकि हमने इसमें oats डाले हैं। यहाँ अगर अब मैं आपको दिखाऊं, मिल्क हमारा गाढ़ा हुआ है और ऐसा ही हमें चाहिए। अगर आप बच्चों को देना चाहते हैं तो आप इसी पॉइंट पे दे सकते हैं। थोड़ी सी चीनी डालें, अगर आपको चीनी नहीं पसंद तो आप गुड़ भी डाल सकते हैं। यहाँ मैं डाल रही हूँ थोड़े से पिस्ता, बादाम, किशमिश और उसी के साथ रोस्टेड मखानाज। ये जब आप मिल्क पीते हैं उसमें जब ये ऐसे नट्स आते हैं मुंह में, ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो बस नट्स के साथ भी हम इसे एक से दो मिनट और बॉईल करेंगे। तो लीजिए आपका बहुत ही हेल्दी high protein milk बनके तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको आज की मेरी ये recipe पसंद आई है तो आपको विंटर स्पेशल makhana milk भी बहुत पसंद आएगा। उसका लिंक भी मैं यहाँ दूंगी, आप वो भी ज़रूर चेक करें।